2023 की एक और न्यू recruitment notification के बारे में आज हम बात करने वाले हैं, जिसका फाइनली ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस रिलीज हो गया है। ये EMRS means Eklavya model residential school all India से इसमें अप्लाई कर सकते हैं एंड इसमें जो पोस्ट रहेंगी 38,400 प्लस टोटल वैकेंसीज हैं। सभी पोस्ट के लिए हैं, teaching and non teaching, जिसके लिए tenth pass, ITI holders, simple अगर आप ट्वेल्थ पास आउट हैं तो उनके लिए भी वैकेंसीज है। अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है एंड पीजी किया हुआ है, सभी कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज हैं। सो वैकेंसी काफ़ी अच्छी है और बड़ी भर्ती है। 38,400 प्लस वैकेंसीज आने वाली हैं 2023 में। इसका ऑफिशियल जो नोटिस है वो मैं आगे आपको उसी के थ्रू मैं सारे आपके पॉइंट्स क्लियर करूंगी। सो, अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो teaching पोस्ट के लिए या फिर non teaching पोस्ट के लिए, दोनों तरह की वैकेंसीज हैं। video एंड तक देखिएगा। video अगर आपको पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Hello friends, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So यहाँ पर आप ये नोटिस देख रहे हैं, ये नोटिस आया है national education policy society, national education society for tribal students. So यहाँ पर डेट आप देखेंगे 2 जून 2023 का ये notification है। National education society for tribal student NESTS, the governing body of NESTS hereby make the following rules of regulating method of recruitment in respect the following post, teaching and non teaching. तो पहले यहाँ पर आप पोस्ट देख लीजिए कौन कौन सी पोस्ट हैं। तो इसमें आपकी प्रिंसिपल की पोस्ट पर वैकेंसी है, vice principal, PGT, TGT, art teacher, music teacher, physical education teacher, librarian, counsellor, staff nurse, hostel warden, accountant, senior secretariat assistant, junior secretariat assistant, catering assistant, driver, electrician cum plumber, lab attendant and यहाँ पर है गार्डनर, कुक, मेस हेल्पर, चौकीदार, sweeper. So teaching non teaching दोनों तरह की पोस्ट पर वैकेंसीज है। इसमें टेंथ क्लास से लेकर के पीजी तक के जो कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ पर देखिए रिक्रूटमेंट रूल है ये, और ये बताया गया है these rule may be called Eklavya model residential school recruitment rules 2023। इसमें जो आप वैकेंसीज है, वैकेंसी भी इसमें मेंशन कर दी गई है। टोटल वैकेंसीज कितनी है, किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज हैं, एंड अब जो भर्ती आएगी वो इसी रिक्रूटमेंट रूल के बेस पर की जाएगी। क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन रहेगी, क्या क्राइटेरिया इन्होंने रखा हुआ है, क्या सैलरी रहेगी, सब कुछ यहाँ पर दिया गया। और प्रोबेशन पीरियड, प्रोबेशन पीरियड यहाँ पर आपका रहेगा अगर आप इसमें से पोस्ट पर सिलेक्ट होते हैं तो every direct recruitment shall initially be appointed on probation. The period of probation shall be 2 years from the date of appointment. Okay, इसके बाद चलिए हम यहाँ पर देख लेते हैं पोस्ट वाइज। तो सबसे पहली जो पोस्ट है वो प्रिंसिपल की पोस्ट है। प्रिंसिपल पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड रहता है, फ्रेशर कैंडिडेट के लिए ये नहीं रहती है। सो प्रिंसिपल की भी पोस्ट आप देख रहे हैं 740 टोटल पोस्ट रहेंगी इसमें। इसमें एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड रहता है। सो जो एक्सपीरियंस्ड हैं, जो पढ़ा रहे हैं, पढ़ काफ़ी टाइम हो गया है जिनको, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है वाइस प्रिंसिपल। तो वाइस प्रिंसिपल में यहाँ पर मांगा गया है वैकेंसी 740 है। यहाँ पर भी सभी स्कूल्स की मिलाकर के यहाँ पर वैकेंसी बताई गई है। ग्रुप ए की वैकेंसी है, लेवल 10 से सैलरी रहेगी। एजुकेशन एंड अदर क्वालिफिकेशन यहाँ पर अभी एप्लीकेबल नहीं है। प्रोबेशन पीरियड 2 ईयर का रहेगा। ओके, नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर हम recruitment rule PGT teacher के लिए, पीजीटी के लिए। तो यहाँ पीजीटी के लिए 8140 टोटल वैकेंसी सभी EMRS में है। एंड इसमें इंग्लिश, हिंदी, रीजनल लैंग्वेज, जो भी जहाँ की भी लैंग्वेज है, जिस भी स्टेट से हैं, and physics, chemistry, mathematics, economics, biology, history, geography, commerce, 12 subject PGT separate orders are prepared. तो यहाँ पर सभी सब्जेक्ट्स के लिए पीजीटी की वैकेंसीज हैं एंड 11 पर EMRS, यानी हर एक एकलव्य जो स्कूल है, विद्यालय है, 11 वैकेंसीज रहेंगी। ग्रुप बी की पोस्ट लेवल 8 से सैलरी रहेगी एंड इसमें आपका पीजी है, पीजीटी टीचर की वैकेंसी है। सो यहाँ पर आपका पीजी मांगा गया है। ओके, एंड डिटेल में हम बाद में बात करेंगे, मैं अलग से video बनाऊंगी। पहले आपको सारी पोस्ट की इंफॉर्मेशन दे दूं, किस पर कितनी पोस्ट आई हुई है। अब है यहाँ पर post graduate teacher computer science. Computer science के लिए 740 वैकेंसी यहाँ पर बताई गई है, लेवल 8 से सैलरी रहेगी। एंड एमएससी अगर आपने कंप्यूटर साइंस या IT से किया है, या फिर एमसीए किया है, या आपने एमई और एमटेक कंप्यूटर साइंस IT से किया हुआ है, अप्लाई कर सकते हैं। प्रोबेशन पीरियड 2 ईयर का रहेगा एंड ये डायरेक्ट है, इसमें आपका कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है रिक्वायर्ड। इसके बाद है टीजीटी के लिए। टीजीटी के लिए जो Hindi, English, regional languages, social science, science, mathematics की जो वैकेंसीज आएंगी 12 पर स्कूल, तो यहाँ पर टोटल 8880 टीजीटी के लिए वैकेंसी रहेंगी। ग्रुप बी की पोस्ट रहती है, लेवल 7 से सैलरी है एंड यहाँ पर अपर एज लिमिट 35 है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन देखेंगे तो 4 ईयर इंटीग्रेटेड डिग्री कोर्स अगर आपने किया हुआ है एनसीईआरटी और एनसीटीई रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, देन आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसमें बैचलर या फिर आपने बैचलर ऑनर्स डिग्री आपने की हुई है 2 ईयर की, सॉरी एटलीस्ट 2 ईयर की सब्जेक्ट, जो भी सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं कम से कम आपने अपने ग्रेजुएशन के 2 साल तक वो सब्जेक्ट पढ़ा हो ग्रेजुएशन लेवल पर। And 3 year degree course जो ग्रेजुएशन होती है तीन साल की, उसमें से जैसे सपोज़ अगर आपने साइंस लिया हुआ है और साइंस में आप बायो के टीचर बनना चाहते हैं, बायो साइड से हैं और बायो आपके तीनों सालों में अगर आपने नहीं पढ़ा है तो कम से कम दो साल में आपने पढ़ा हो बायो ग्रेजुएशन लेवल पर, तब आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। या फिर bachelor degree from a recognised university in concern subject, तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। सो ये यहाँ पर दिया गया है टीजीटी के लिए। इसके बाद हम नीचे बात करने वाले हैं, नेक्स्ट पोस्ट है आर्ट टीचर के लिए। आर्ट टीचर के लिए टोटल वैकेंसी 740 है, ग्रुप बी की पोस्ट है, लेवल सिक्स से सैलरी है, 35 ईयर अपर एज लिमिट है। अभी हम इसमें डिटेल में नहीं जान रहे हैं, ब्रीफली देख रहे हैं। अब इसमें आपने फाइन आर्ट्स में, क्राफ्ट में डिग्री ली हुई है या फिर आपने BEd degree in fine art में किया हुआ है, अप्लाई आप इस पोस्ट के लिए आर्ट टीचर के लिए कर सकेंगे। म्यूजिक टीचर के लिए 740 वैकेंसी रहेंगी, एक वैकेंसी हर एक EMRS में रहेगी। लेवल सिक्स से सैलरी रहेगी, अपर एज लिमिट 35 है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में म्यूजिक में आपने बैचलर डिग्री ली हुई हो, आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए भी टोटल 1440 वैकेंसीज हैं, दो हर एक EMRS में रहेंगी, जिसमें से एक मेल और एक फीमेल के लिए रहेगी। लेवल सिक्स से सैलरी रहेगी, अपर एज लिमिट 35 ईयर है और ये जो एज है ये जनरल कैंडिडेट के लिए है, रिजर्व कैंडिडेट, रिजर्व जो कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए रिलैक्सेशन रहेगा। इसमें आपने फिजिकल एजुकेशन में बैचलर डिग्री ली हुई हो, अप्लाई आप कर सकेंगे। एंड अदर रिक्वायरमेंट क्या है मैं वीडियो अलग से अपलोड करूंगी क्योंकि सारी पोस्ट के बारे में बताऊंगी डिटेल से, वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगा, तो अभी हम ब्रीफली देख लेते हैं मेन मेन। एंड librarian के लिए 740 टोटल रहेंगी, हर एक स्कूल में एक वैकेंसी रहेगी, लेवल सेवन से सैलरी रहेगी, 35 अपर एज लिमिट रहेगी। लाइब्रेरी साइंस में आपने डिग्री ली हुई हो या graduation with one year diploma in library science, आपने ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से किया हो लेकिन वन ईयर का अगर आपने लाइब्रेरी का जो डिप्लोमा है वो आपने किया हुआ है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश। एंड जिस भी स्टेट से आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ की रीजनल लैंग्वेज की आपको नॉलेज होनी चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट जो पोस्ट रहेगी वो है यहाँ पर स्टाफ नर्स की, 740 रहेंगी, हर एक स्कूल में एक रहेगी। ग्रुप सी की पोस्ट रहेगी, अपर एज लिमिट 35 ईयर रहेगी। बीएससी ऑनर्स नर्सिंग में आपने किया हुआ हो या फिर regular course in BSc nursing आपने किया है या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग आपने किया है, आप अप्लाई कर सकेंगे। और नर्सिंग मिडवाइफ में आपका स्टेट नर्सिंग काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट है, नेक्स्ट जो पोस्ट रहेगी वो है हॉस्टल वार्डन की। हॉस्टल वार्डन की चौदह सौ अस्सी टोटल वैकेंसीज रहेंगी, दो पोस्ट हर एक स्कूल में रहेगी, एक मेल के लिए एक फीमेल के लिए। लेवल फाइव से सैलरी रहेगी, thirty five age upper age limit है। फोर ईयर का इंटीग्रेटेड डिग्री कोर्स आपने regional college of education of NCERT से किया हुआ हो, अप्लाई कर सकते हैं। या फिर बैचलर डिग्री आपने किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, मीन्स इसमें आपसे सिर्फ बैचलर डिग्री रिक्वायर्ड रखी गई है हॉस्टल वार्डन के लिए, कोई सब्जेक्ट वगैरह या अदर कोई भी रिक्वायरमेंट इसमें नहीं रखी गई है, एक्सपीरियंस वगैरह भी इसमें नहीं रखा गया है। अकाउंटेंट की वैकेंसी है, अकाउंटेंट के लिए डिग्री कॉमर्स में आपने यानी कॉमर्स से आपने किया हुआ है तो आप इसमें बीकॉम आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। इसके बाद कैटरिंग असिस्टेंट के लिए भी 740 वैकेंसी हैं और इसमें भी आपका तीन साल का डिग्री कोर्स इन कैटरिंग में किया हुआ हो अप्लाई कर सकेंगे। चौकीदार के लिए टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे। इसके बाद है कुक, कुक के लिए भी टेंथ पास कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड जो इलेक्ट्रीशियन प्लम्बर की रहेगी वहाँ पर आईटीआई रिक्वायर्ड रहेगा। काउंसलर के लिए ग्रेजुएशन मांगा गया है, मास्टर डिग्री सॉरी साइकोलॉजी में या क्लिनिकल साइकोलॉजी में किया हो मास्टर तो आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। इसके बाद नेक्स्ट है ड्राइवर के लिए 740 रहेंगी, हर एक स्कूल में एक वैकेंसी रहेगी, लेवल टू से सैलरी रहेगी। 45 अपर एज लिमिट यहाँ पर है, टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। ड्राइविंग की वैकेंसी है तो ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, ड्राइविंग आपको आनी चाहिए। इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर के लिए आईटीआई होल्डर्स अप्लाई कर सकेंगे, टेंथ के साथ में आपका आईटीआई हो। गार्डनर के लिए भी टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे। जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट की वैकेंसी है, हर एक स्कूल में दो वैकेंसी रहेंगी, 1480 टोटल वैकेंसीज हैं। अपर एज लिमिट 30 ईयर रहेगी और इसमें आपकी जनरल कैंडिडेट के लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन में ट्वेल्थ पास होना चाहिए और इसमें टाइपिंग रिक्वायर्ड रहती है जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट के लिए। तो हिंदी या फिर इंग्लिश दोनों में से कोई एक टाइपिंग, अगर आपको अभी तक टाइपिंग नहीं आती है तो टाइपिंग आप सीख लीजिए हिंदी या फिर इंग्लिश में से। इसमें जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट की वैकेंसी अलग अलग डिपार्टमेंट्स में निकलती रहती है और टाइपिंग रिक्वायर्ड रहती है, इसलिए टाइपिंग आप जरूर सीख लीजिए। अच्छी पोस्ट है ट्वेल्थ लेवल के लिए। नेक्स्ट है मैथ्स हेल्पर। मैथ्स हेल्पर के लिए टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे। मैथ्स हेल्पर की भी 1480 वैकेंसीज हैं, हर एक स्कूल में दो मैथ्स हेल्पर रहेंगे। सीनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट के लिए 740 रहेंगी, हर एक स्कूल में एक रहेगा और यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन कोई भी रिक्वायरमेंट इसमें नहीं बताई गई है, ठीक है। 50% इसमें प्रमोशन से फिल होता है एंड डेपुटेशन से 50% होता है, ठीक है, इसलिए ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में नहीं है। सीनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट जूनियर के लिए अप्लाई कर सकेंगे। स्वीपर की है, इसके लिए टेंथ पास अप्लाई कर सकते हैं स्वीपर पोस्ट के लिए। सो ये सारी पोस्ट पर वैकेंसीज आई हुई हैं। अब इस पर मैं अलग से वीडियो अपलोड करूंगी जिसमें आपको सारी पोस्ट के बारे में डिटेल से बताऊंगी, क्योंकि वैकेंसी काफ़ी अच्छी है, अड़तीस हज़ार प्लस वैकेंसीज आ रही हैं। और ऐसे में क्योंकि ये जो पूरा साल है 2023, इसमें बहुत ही बढ़िया भर्ती आ रही है। आप सभी जानते हैं जो मिशन मोड रिक्रूटमेंट है उसी के बेस पर इसमें भर्ती की जा रही है, तो काफ़ी अच्छी भर्ती आ रही है। इस साल जो भी वैकेंसीज आए जिसके लिए भी आप एलिजिबल होते हैं फॉर्म जरूर फिल कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम कभी ऐसी वैकेंसीज इतनी बड़ी भर्तियां आए या ना आए या कितना टाइम लगे कुछ नहीं कह सकते, इसलिए इस बार जितनी भी वैकेंसीज आ रही हैं आप उनके लिए एलिजिबल होते हैं तो अप्लाई जरूर कीजिएगा। इसका अभी ये रिक्रूटमेंट रूल्स बता दिया है, लेकिन डेट यहाँ पर अभी नहीं आई है अप्लाई करने की। लेकिन जैसे ही इसकी डेट आएगी, notification रिलीज होगा, ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे, मैं वीडियो अपलोड करूंगी फुल इन्फॉर्मेशन के साथ उस टाइम भी। वैसे एसेंशियल क्वालिफिकेशन वगैरह पूरा रिक्रूटमेंट यहाँ पर बता दिया गया है। video को अगर पसंद आया हो video तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। एंड जो भी सेंट्रल लेवल की वैकेंसीज या स्टेट लेवल की जो बड़ी भर्ती आती हैं सभी पर मैं वीडियो अपलोड करती हूँ। तो चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस कीजिएगा। Thank you.